नमस्कार, मैं स्वप्निल और आप the news launcher देख रहे हैं। सरकारों से सवाल पूछने वाले हम जैसे तमाम पत्रकारों को एक खास विचारधारा के लोग और एक खास पॉलिटिकल पार्टी के नेता गाहे बेगाहे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान जाने की सलाह देते हुए नजर आते हैं। लेकिन आज की तारीख में एक क्रूर सत्य उन सभी को सुन लेना चाहिए। क्रूर सत्य ये कि देश की राजधानी भले ही दिल्ली हो, लेकिन उत्तर प्रदेश crime कैपिटल बनता जा रहा है। डबल इंजन की सरकार होते हुए भी अपराधियों के हौसले लगातार उत्तर प्रदेश में बुलंद नजर आते हैं और उसी की बानगी आज एक खबर लेकर आई। एक खबर जो उत्तर प्रदेश के अमरोहा से आई। खबर क्या थी? खबर कुछ ऐसी थी जैसे हम भारत के किसी राज्य की, किसी जिले की खबर ना सुनकर पाकिस्तान या अफगानिस्तान की खबर सुन रहे हों। आज की तारीख तक हमने नहीं सुना था कि किसी स्कूल में, किसी स्कूली वैन पर हमला किया जाए, स्कूली बच्चों को टारगेट किया जाए। लेकिन देखिए ना, अमरोहा की यह खबर अपनी स्क्रीन पर। एक भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, नाम है चौधरी वीरेंद्र सिंह। उनका एक स्कूल है, SRS public school. SRS public school की एक छोटी सी मिनी बस अमरोहा में 28 बच्चों के साथ सड़क पर चल रही थी। तभी बाइक सवार आते हैं, आते ही अंधाधुंध फायरिंग करने लगते हैं। बच्चे घबरा जाते हैं, डर जाते हैं, चीख पुकार मच जाती है। लेकिन जरा सोचिए, ये हिमाकत उत्तर प्रदेश में डबल इंजन की सरकार में और yogiadityanath के उस दावे के बाद भी कि अपराध को लेकर हमारी नीति जीरो टॉलरेंस की है, ऐसे में यह खबर कितना बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। लेकिन यह एक खबर है। इसके अलावा मैं आपको कुछ और खबरें भी बताना चाहता हूं जो हालिया दिनों में आई। उत्तर प्रदेश में अपराध को नियंत्रित करने में डबल इंजन की सरकार किस तरीके से नाकाम साबित हो रही है, यह समझना हो तो अपने स्क्रीन पर यह एक खबर देखिए। UP सरकार के दावे की पोल खोल रहा एनसीआरबी का डेटा, बढ़ा अपराध का ग्राफ, बिहार भी पीछे।
चाहे महिला अपराध का मामला हो, चाहे हत्या का मामला हो, हर मामले में उत्तर प्रदेश टॉप करता हुआ नजर आता है, ऐसा एनसीआरबी का डेटा कह रहा है। लेकिन बात यहीं खत्म नहीं होती, मैं आपको कुछ और खबरें भी दिखा देता हूं। एक खबर कल बेहद सुर्खियों में थी। कहां की खबर थी? किसी दूर दराज की इलाके की नहीं, उत्तर प्रदेश के एक हाईटेक शहर की, दिल्ली से सटे हुए इलाके की, ग्रेटर नोएडा की खबर थी। संजय यादव एक प्रॉपर्टी डीलर थे। उनकी फॉर्च्यूनर कार को आग लगाया जाता है और उसमें उनका शव भी बरामद होता है। यह खबर दिल को दहला देती है। हाल की ही बात है, 22 अक्टूबर की खबर है। कानपुर में महिला सिपाही के साथ बदसलूकी करने की कोशिश की जाती है। बहराइच में क्या हुआ आप सबको पता है। भाजपा एमएलए सुरेश्वर सिंह अपनी ही पार्टी के नेताओं के खिलाफ जाकर एफआईआर कराने को मजबूर हो जाते हैं। 21 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के भदोही में एक प्रिंसिपल को दिन दहाड़े गोलियों से भून दिया जाता है। रायबरेली की यह खबर देखिए, शोभित कौशल दुकान पर बैठे-बैठे ही इनको किडनैप कर लेते हैं लोग और उसके बाद इनकी भी हत्या कर दी जाती है। औरैया की यह खबर देखिए, ट्यूशन पढ़ के लौट रही थी एक बच्ची, सामने से आया युवक और सीने में मारी गोली। इन तमाम खबरों को देखने के बाद क्या कोई शंका बची रह जाती है यह कहने में कि उत्तर प्रदेश देखते देखते देश का crime कैपिटल बनता जा रहा है? और अमरोहा की इस घटना को लेकर हम बार-बार सवाल इसीलिए उठा रहे हैं। आज की तारीख में जैसा मैंने पहले भी कहा, हमने नहीं सुना था कि स्कूली वैन पर इस तरीके का हमला हो। ये चीजें पाकिस्तान में सुनाई देती थी, अफगानिस्तान में सुनाई देती थी, ऐसे देशों में सुनाई देती थी। लेकिन आज की तारीख में जब यह खबर आती है तो फिर बहुत सारे सवाल खड़े हो जाते हैं। डबल इंजन की सरकार है उत्तर प्रदेश में। yogiadityanath जी बार-बार जीरो टॉलरेंस नीति की बात करते हैं, बुलडोजर की नीति की भी बात होती है। कहा जाता है अपराधियों के घरों को नेस्तनाबूद कर दिया जाएगा, बुलडोजर चलाया जाएगा। लेकिन सवाल यहां से बहुत सारे और भी पनपते हैं। अगर बुलडोजर नीति ही है, अगर नीति जीरो टॉलरेंस की ही है, तो फिर ये तमाम खबरें क्यों सामने निकलकर आ रही हैं? फिर आखिरकार बार-बार उत्तर प्रदेश में आए दिन कहीं गोलीबारी, कहीं हत्या, कहीं डकैती, कहीं अपहरण, कहीं महिलाओं के प्रति अपराध, इस तरीके की खबरें क्यों सुनने को मिल रही हैं? चलते चलते उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री yogiadityanath जी, आपसे बस एक छोटी सी इल्तिजा है, एक छोटी सी गुजारिश है। गुजारिश ये कि ध्यान दें जनाब, ध्यान दें, ध्यान दें सूबे के इस बिगड़ते हुए माहौल पर, ध्यान दें अपराधियों के बढ़ते हुए हौसलों पर, ध्यान दें कि उत्तर प्रदेश जो देश का सबसे बड़ा राजनीतिक सूबा है, उत्तर प्रदेश जहां के सिरमौर आप हैं, उत्तर प्रदेश जहां के मुख्यमंत्री आप हैं, वो सूबा देश का crime कैपिटल बनता हुआ ना नजर आए। अभी के लिए दीजिए इजाजत। ऐसे ही तमाम अपडेट्स, तमाम डेवलपमेंट्स के लिए जुड़े रहिए News Launcher के साथ। शुक्रिया।